बिहार इंटर पास स्कॉलर्शिप दो हजार बाइस इस दिन से मिलेगा पैसा सुचना जाड़ी बिहार सिख्चा इवाग के तरफ से राज्य में एक योजना चलाई जाती है इस योजना के तहत इंटर उतिर्ण करने वाले चात्रों को सरकार के तरफ से प्रोशाहन रासी के रूप में कुछ पैसे दिये जाते हैं या पैसे उन्हें आगे की पढ़ाई के लिए प्रोशाहित करने के लिए दिये जाते हैं इस वर्ष इंटर उतिर्ण करने वाले चात्रों को बिहार सरकार के तरफ से अभी इस योजना का लाब नहीं दिया गया है इसे लेकर सिक्षा इवाग के तरफ से एक जानकारी सामने आई है इस योजना को लेकर सिक्षा इभाग के तरफ से जानकारी दी गई है कि कब तक छात्रों को इस योजना के तहत मिलने वाली राशी परदान की जाएगी तो अगर आप अपने भी इस बार इंटर उत्तिर्ण किया है और इस योजना का लाब लेना चाते हैं तो नीचे दी गई जानकारी को पूरा जरूर पढ़े हैं इसके बारे में पूरी जानकारी नीचे विस्तार में दी गई है इस बारे में और अधिक जानकारी के लिए नीचे दियेगे लिंक पर क्लिक कर देखें पोस्ट नेम बिहार इंटर पास स्कॉलर्शिप दो हजर बाईस इस दिन से मिलेगा पैसा सूचना जाड़ी पोस्ट डेट तीन बारा दो हजर बाईस पोस्ट आईप इजुकेशन सरकारी योजना सेम नेम मुख्य मंतरी बालिका प्रोसाहन योजना कन्या उत्थान योजना कब तक मिलेगा पैसा इसी मा के अंत तक इंसेटिव 25,000 रुपिये ओपीशल बेब साइट योजना सोट डेटेल्स इस वर्ड्स इंटर उतिर्ण करने वाले छात्राओं को बिहार सरकार के तरफ से अभी इस योजना का लाब नहीं दिया गया है इससे लेकर सिक्षा इवाग के तरफ से एक जानकारी सामने आई है इस योजना को लेकर सिक्षा इवाग के तरफ से जानकारी दी गई है कि कब तक छात्रों को इस योजना के तहट मिलने वाली रासी परदान की जाएगी बिहार इंटरपास स्कॉलर्शिफ दो अजर बाइस बिहार बोट के इंटरपास करने वाले छात्राओं को सरकार के तरफ से प्रोशाहन के रूप में कुछ पैसे दिये जाते हैं या पैसे उन्हें आगे की पढ़ाई के लिए प्रोशाहित करने के लिए दिये जाते हैं लेकिन इस बार इंटर उत्तिर्ण करने वाले छात्राओं को इस बार का पैसा मिलने में बहुत ही देर हो चुकी है ऐसे में छात्राओं को इसके तहत लाब मिलने का बहुत ही बेसरवी से इंतिजार है सिक्षा इवाग के तरफ से आई जानकारी के अनुसार छात्राओं को इस योजना के तहत इस महने दिये जाएंगे इसका मतलब है कि दिसंबर के आन तक छात्राओं को इस योजना के तहत लाब पहुचा दिया जाएगा बिहार इंटरपास स्कॉलर्शिप 2022 इस योजना के तहत मिलने वाले लाब इस योजना के तहत बिहार राज्ये के इंटर पास छात्राओं को उनके इंटर उत्तिर्ण होने पर प्रोशान राशी के रूप में 25,000 रुपिये दिये जाएंगे पहले इस योजना के तहत केवल 10,000 रुपिये ही दिये जाते थे इस योजना के तहत पर्थम दृत्य और तृत्य श्रेनी से इंटर पास करने वाले छात्राओं को लाब दिया जाएगा इस योजना के तहत पर्थम श्रेनी से इंटर पास करने वाले छात्रा को 25,000 रुपी और 30 श्रेनी से इंटर पास करने वाले छात्रा को 10,000 रुपी दिये जाएंगे धार इंटर पास स्कॉलर्शिप 2022 कब तक मिलेगा प्रोशाहन राशी का पैसा खबरों की माने को इसी महिने से सवी छात्राओं को प्रोसाहन रासी का पैसा दे दिया जाएगा इसका मतलब है कि दिसंबर 2022 के आंत तक सवी छात्रों को बिहार इंटर प्रोसाहन योजना के तहत मिलने वाली रासी उनके खाते में भेज दी जाएगी इस योजना के तहत लाव लेने के लिए योग्यता इस योजना के तहत लाव केवल बिहार के निवासी छात्रों को दिया जाएगा इस योजना के तहत लाव केवल लड़कियों को दिया जाएगा इस योजना के तहत लाव केवल अविवाहित लड़कियों को दिया जाता है इस योजना के तहत लाब केवल पडिवार के दो बालिकाओं तक दिया जाता है इस योजना के तहत राज्य की इंटर पाश छातराओं को लाब मिलेगा चाहे हो परतम शरेनी से रित्य शरेनी से वो तिरन विवी हो या फिर condition शरेनी से हैं बिहार इंटरपास स्कॉलर्शिप 2022 ऐसे मिलेगा प्रोशान राशी का पैसा इस योजना के तहत लाब के लिए इस बार किसी भी परकार का कोई भी आवेदन नहीं लिया गया है इस बार विद्याले के तरफ से और बोट को वो तिर्ण छात्राओं को सुची भेजी जाएगी जिसके बाद उनका मिलान किया जाएगा जिसके बाद छात्रों को उनके प्रोसाहन की रासी उनके खाते में भेजी जाएगी यह रासी आपके उस खाते में भेजी जाएगी जो खाता संक्या आपने रेजिस्टेशन से समय दिया था बिहार इंटरपास स्कॉलर्शिव का इमांट चेक करने के लिए डिस्क्रेप्शन में लिंग का वहाँ जाके चेक कर सकते हैं